Hongkong और मकाऊ जाने के लिए आपको सिर्फ एक ही डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहती है, वो है पार यानी कि pre arrival registration. Trust me, इसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए, ना ही ट्रैवल इंश्योरेंस, ना ही कोविड सर्टिफिकेट और ना ही कुछ और। अगर पार के प्रोसेस की बात करें तो पार यानी प्री अराइवल रजिस्ट्रेशन के लिए आप गूगल में जाके सर्च करें Hong Kong PAR for Indians और जो सबसे पहले लिंक आए उस पर क्लिक करें। मैं स्क्रीन पे बताता हूँ, आप ये स्टेप्स फॉलो कर लीजिए। सबसे पहले ये लिंक पे क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी I M M D dot G O V dot H K. Apply now पे क्लिक करिए, उसके बाद पेजेस ओपन होना स्टार्ट हो जाएंगे। आपको टिक करते करते आगे बढ़ना है। सरनेम इन इंग्लिश, यहाँ आपका सरनेम डालिए। गिवन नेम इन इंग्लिश, आपका नाम। यहाँ पासपोर्ट का फोटो भी दिया है कि नाम किधर है, सरनेम किधर है। फिर वही आपके पर्सनल डिटेल्स, सेक्स मेल या फीमेल, मैरिटल स्टेटस मैरिड हो या अनमैरिड, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी place of birth, Indian resident हो तो येस, और फिर आपका एड्रेस, आपका mobile number, area code and country code दोनों में नाइन वन ही डालिए। फिर आपका passport number, place of issue of passport, date of issue, date of expiry, ये सब आपके पासपोर्ट में मेंशन होगा। फिर पिछले तीन साल में हांगकांग ट्रैवल किया है तो उसकी डिटेल्स, वरना नो पे टिक करिए। पिछले तीन साल में दूसरी कोई फॉरेन कंट्री में ट्रैवल किया है तो उसकी डिटेल्स। एम्प्लॉयमेंट सेक्टर में डालिए जो आप काम करते हैं और उनकी डिटेल्स। पर्पस ऑफ विजिट, अगर आप टूरिज्म पर्पस से आ रहे हो तो लेजर विजिट, वरना जो ऑप्शन आपको सही लगे वो। कितने दिन का स्टे है और आपके अकोमोडेशंस की डिटेल। आप ऑनलाइन होटल बुक करवा ले और बुकिंग डिटेल्स इसमें डाल दीजिए। आप कितना फंड साथ ले जा रहे हैं, लोकल कनेक्शन नहीं है तो आप नो पे टिक करिए। इसके बाद सब जगह नो पे क्लिक। फिर आपसे एक आइडेंटिफिकेशन क्वेश्चन पूछेंगे, who is your childhood friend वगैरह वगैरह, उसका आंसर दे दीजिए। और ये रात रखिए क्योंकि अगर आपको आगे प्रिंट निकलवाना पड़ जाए तो आइडेंटिटी क्वेश्चन से ही प्रिंट निकलेगा। फिर वैलिडेट करके कंफर्म एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। आप जैसे ही वैलिडेट करते हो तो ऑन the spot आपको पार का सक्सेसफुल या अनसक्सेसफुल का आ जाएगा, और अगर लैपटॉप या पीसी से कर रहे हो तो प्रिंट का ऑप्शन भी आ जाएगा, जिससे आप अपना सक्सेसफुल पार का प्रिंट आउट निकाल सके। कीप इन माइंड, जो भी आप फॉर्म में फिल कर रहे हो उसमें स्लाइटली मिस्टेक भी ना हो, वरना इमिग्रेशन में काफ़ी तकलीफ आ जाएगी। आपको 14 डेज का फ्री वीज़ा मिल जाएगा, जिसकी वैलिडिटी पार आने के बाद सिक्स मंथ्स की रहती है। आप जब हांगकांग लैंड करेंगे तब आपको वहां पर अपना पार दिखाना है और लग गया आपके पासपोर्ट पर हांगकांग का स्टैम्प।